हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं यार बहुत हो गई पड़ाई कुछ पेट-पुजा कर लेते हैं दिशा लो अज तुमने टिफिन नहीं लाया ना यार थ्क्स, आक्षरी घर में बहुत जरूरी काम मैं तुमसे बाद में मिलते हुँ लीना! अए प्लीना यार इक तुली प्लीस ए और एक पूरी अए टेट हुए इस ओके, मैं भूने हो डश में फेंग देते हूं कहते हैं समय का एक एक छुण और अनका एक एक कर्ण कभी वरबाद नहीं करना चाहिए मेरे परिवार के हालात ऐसे थे कि मुझे होच संभालते ही अनकी कीमत पता चल गई थी अम्मा और किसी भूखे की भूख मिटाना इंसान का सबसे जरूरी करता वे है हब तक काम खतम नहीं हुआ तेरा मैंने करूंगी तो कौन करेगा क्या हुआ अम्मा अम्मा तुम बिल्कुल भी टेंशन मतलो बस छह मेने मेरी अलगभी पूरी हो जाएगी तुर मैं बहुत अच्छी सी जॉब ढूंड लोगी मैं सब सही कर दूंगी अम्मा हाँ अम्मा और मैं तो बरतन मालने के अलावा कुछ करने ही पाए देखते हैं तू कौन से तीर मारती है शेची ये ना बहुत हिंसक उधारण है देखना तेरी दिश्चा जंडे गाड़े की जंडे जंडे जित्ते भी जंडे गाड़े पर ये उची जात वाले कभी हमें उचा नहीं रेख सकते अमा ये दुनिया क्या सोचती है सोचने दो पर हमारे देश का सम्मिधान ना हम सब को बराबरी का दर्जा देता है के सब बड़ी बड़ी बाते हैं होता नहीं है ऐसा कुछ भी सची बोलती थी अमा हम गरीबी से जादा लोगों के भेदबाबरी सोच से लड़ रहे थे लेकिन मैं फिर भी अमा को होसला देती कि हमें चुपना नहीं है लोगों के उस सोच से लड़ना है जो दूसरों को कभी उचा उठता हुआ नहीं देख सकते यहांस केसी यह जरूर उची जातवालों का काम है बताती हुमें उन्हें छोड़ूंगी नहीं अभी अरे सुनो तो कौन है कौन है कौन है अरे हिम्मत है तो सामने आओ जाहे जितना भी कर लो तुम लोग एक बात काम कोर के सुनो हम यहां से कहीं नहीं जाएंगे अरे हिम्मत है तो सामने से पत्तर वारो अम्मा, इन कायरों के सामेरे ना जला पाणने जो कुछ भी नहीं होगा पर इनको इनके कियेगी सजा ना एक दिन जरूर भी लेगी हाप अंदर चलो, चलो अम्मा जिर्वाज कुल ढोलागी Beto दिशा दिशा, दरवाजा कोल दिशा, दिशा, दिशा दिशा, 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 दिशा क्योने खुल लेगी दिशा, दिशा, वो दिशा अंदर से दर्वाजा नहीं खोल रही है, आप रोग मेरी मदद करेंगे क्या? वो दिशा अंदर से दर्वाजा नहीं खोल रही है, आप चलकर मेरी मदद करेंगे क्या? अरे... रामश्री? अरे, श्रीदेरन, वो में बाहर गई थी. तब दिशा अंदर पढ़ रही थी. अब जब वापस आये, तो वो अंदर से दर्वाजा ही नहीं खोल रही है. जर्वा देखो तो. दिशा! दिशा! दिशा, दर्वाजा कोल! दिशा, दर्वाजा खोलो! अब क्या करूं, मैं? आपने पीछवारा दर्वाजा चेक किया है? नहीं, पीछवारा दर्वाजा तो नहीं चेक किया. चलो, देखते हैं. आओ. आओ, जल्दी. यहां तो ताला लागा हुआ है. लगता है, दिशा कहीं ताला लागे चली गई हूँ. अरे, शैशी धरन. हम लोग पीछे के दर्वाजे से कभी भी आते जाते नहीं है. कुछ तो गड़बड है. वो, वोन है मेरा. दिशा के पाथ. फोन लगा. क्या हुआ? घंटे जा रही है. फोन की आवाज तो अंदर से आ रही है. अरे? दिशा! दिशा! अम्मा! क्या हुआ परशान? पर रूपा. दिशा अंदर से दर्वाजा नहीं खोल रही है. कुछ तो गड़ पढ़ है. शैशी धरन, दर्वाजा तोड़ दो. नजल दी. दिशा! तो प्रवाने हुआ चाहतान दो खोले प्रवालो प्रवाजाए है. युआ आवढ़ी स्चपोर तो नहीं जए है. प्रवाजा है. रही है. प्रवाने है. और रहाजादाने है. अम्मा, तुम बिलकुल भी टेंशन मत हो, बस छे मेने में मेरी अलब भी पूरी हो जाएगी, और मैं बहुत अच्छी सी जॉब दोड लोंगे देखना, तेरी दिश्टा जंडे गाड़े की जंडे? उन्हें एस्पथा लेजाएगे. सर्र, बहुत थी प्रूटल मडर है, लगत्ता है मल्टीपल स्टेमिंग केस है. तेको मडर वपन मिलता है. ओड़ी, सर्र. यहां केमी मडर वेपन नहीं है, वो ना तो फॉर्स देंटरी के साइन है ना लूट के. गवड़ा, तुम्हें घर देखके लगता है कोई यहां लूट के लिए गुसेगा? मोटेव क्लियर है, मरड़ा. पर इसके बाद के लिए यहां पीछे के दर्वादे से बागें. चेक करते हैं. खुलो. इसे खुलवाओ, और अपड़ोसी को अंदर बेजें. ओक सर्. सर, दिशा के अम्माने बताया कि यह उन्हें के घर का ताला है. और वो लोग हमेशा पीछे के दर्वादा अंदर से बंकिया गरते थे. और आने जाने के लिए सामने ओले दर्वादे का ही स्माल किया गरते थे. चेक करो. करजीश को बारी किसे चेक करो. यह सर. अब आरा यह प्लिस. जी सर. सर्थ, के सिंन्हें के तर्वादे को बंकिए होगा है खोङआ के दर्वादे की स्माल करने आने को खुढकने को फुड हैं वह सकता है दिशह जान किया है. भर के अंदर अने के दौर अ थैर warm जें फिच्छे के दर्वाजे से अपेक लोगा है, कि दिश्रम testingे भृट जटरी यहां इतना सब कुछ हुआ तो कि जिपा दुढ़ के इंदर आते हुए देखा हैं घर के पीछे से भागते हुआ। लेकिन सशेदरान का लवा और कोई पड़ोसी सामने नहीं आया है, बागी के पड़ोसी उसे पूछता अच करो, और बॉड़ी को पोष्माटम के लिए भीजवादो, ओके सर्व सब्सक्राइब, आसपास का कोई भी तीनों माँ बेटी से मतलब नहीं रखता, लेकिन ऐसा क्या? सर्व, दोश इन लोगों का नहीं, इन लोगों की बुद्धी का है, ये लोग जात पाताना बहुत मानते, उटना बैटना दू दूर, ये लोग उटन से बात तक नहीं किया करते थे तुम्हें कोई अंदाज आए कि दिशा से किसने किस बात का बतला लिया होगा? नहीं सर्व, इन सब बातों का मुझे कोई अंदाज है, मैं तो बस अपने काम से आवापस आ रहा था, और तब ये सब वह तो ये देखा मैंने माना अपने दिशा के घर में किसी को आते जाते नहीं देखा, लेकिन आपका घर तो दिशा के खर के बिल्कुल बराबर में है, आपने कुछ चिखने चिलाने के आवाजे तो सुनी होगी साफ, इन तीनो मा बेटी के आई दीन जगड़े होते रहते थे, शाम को अभी काफी चिखने चिलाने के आवाजे आ रहे थी, मुझे क्या पता अंदर मर्डर हो रहा है तो मत्रों आपने चिखने चिलाने के आवाजे सुनी थी, तब टाइम क्या हुआ होगा? तकरीबन साड़े पाच छे बज़े होंगे दिशा जिस वर्ग से आती थी, उसने इस केस को बेहधी समवेदनशील बना दिया था और दिशा की हत्या के इस केस को मीडिया काफी कवरेज दे रहा था दिशा बेहधी गरीब परिवास से तालुक रखती थी, फिर भी वो स्कॉलर्शिप से एलेल भी कर रही थी लेकिन आज भी हमारे समाज में उसकी जाती के लोगों को भेटाउस हैना पड़ता है दिशा की हत्या ने राजनातिक गल्यारों में ऐसी हलचल पैदा कर दी कि इस केस को इन्वेस्टिगेट करने के लिए S.I.T. का गठन किया गया और केस के अगुआई S.P. सुरेंदर सिंग को सौंप दी गई सार सर, सार, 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 स्मार्ट अकिन के फार में कुछ मत आई है, सार क्या दिशा की मौत में वाकिर जादी बात पो की एंगल है? जैसे की मिडिया हाई बना रही है सर ये तो तय है कि दिशा का प्रिवार आस्तास के लोगों के बहदबाव कर शिकार हो रहा था पर जिस तरह मर्डर हुआ है, लगतार किसी ने दुश्मन ही निकार ले हमें क्राइम सीन से तो पता नहीं चला लेकिन जब बॉडी को पोस्टमाटम के लिए भेजा तो पोस्टमाटम डॉक्टर ने बोला कि उसके प्राइवेट पार्स पे भी चाकु से वार किये गए तो दिशा के मर्डर से पहले उसके साथ रेप भी हुआ था? पॉसिबिलिटी तो है, लेकिन पता तब चलेगा जब फाइनल पोस्टमाटम रिपोर्ट आ जाएगी दिशा की फ्रामनें ते किसी पर शख्ड़ता है? दिशा की मदर काफी सदमे मैं और दिशा की बड़ी बेन रूपा दिशा और अपनी मदर की हालत के वज़े से दोरे सदमे मैं उनका बयान तो नहीं लेपाए, लेकिन मर्डर के अगले दीन सुबह है, जब घर के पीजे छानबीन चल रही थे, अमें एक क्लू मिला है. हमें एक आदमी की लेफ्ट पाव की नौ नंबर की स्लिपर मिली, इस पे खून के धब्बे हैं, हमने स्लिपर को फॉरेंसी क्लैब बेज़ा है, चेक करने के लिए क्या वो खून दीशा का है, लेकिन मुझे यकीन है ये स्लिपर उसी किलर का है, जो दीशा के घर से भागते क्या नान में उसका, और वो घर छोड़ के क्यों गया था? उसका नाम गोपेशवर, उर्फ गपू, यही मुझे रहता है, हमने खबरियों को उसके वारे में पता लगाने के लिए बोल दीशा की मदर बता देगी कि इस गोपेशवर ने उन्हें छोड़ा क्यों था? ठीक है उस नंबर के call records निकल वा है, शायद उस नंबर से हो किसी लड़के से बात करती हो, लेकिन आगव, हमें इस केस में हर एंगल को इंवेस्टिगेट करना है, एक काम करते हैं, दो टीम्स बनाते हैं, एक टीम दिशा की फैमली और दिशा से जुड़े हर परसनल एंगल को उस एरिया को फिर से एक बर स्कान करा, जहां से हमें वो खून में सनिवी चपन मिली तो, शायद को और प्लू मिले, दिशा की हत्या में परिवार के अंधरूनी और बहरी आंगल्स को इंवेस्टिगेट किया जाने लगा, दरजनों पुलिस कर्मी पूरी मुस्तैदी से जा दुरी है, आपको किसी पे शक है जो दिशा को इस तरह से मार सके, साव हमारा को एक दूश्मन नहीं है, इस महले में सभी लोग हमारी जात की वज़े जसे हम से students करते हैं, कोई हमें पसंद नहीं करता या या लेकिन ऐसा कॉम डुश्मन हो सकता है, जो दिशा की जानने नहे साब मुझे कुछ भी पता होता है तुम तहली आपको सब कुछ बता देती अच्छा दिशा की लाइफ में कोई वाइफ्रेंड था? नहीं साब, ऐसा कुछ भी नहीं था साब, उसका सारा फोकस अपनी स्टडी पर रहता था उसकी लाइफ में कोई भी लड़का नहीं था लेकिन हो सबस्टा है कोई लड़का उसे परेशान करता हो, उसका पीछ आइदिया नहीं वो अपने प्राइड भी कोई शेर नहीं करती थी हमसे और इन फैक्टमें यह भी नहीं बता था कि उसकी परस्नल लाइफ में इतना स्रोगल है, सर हम ये भी इमाजिन नहीं कर सती कि वो इतनी पुवर थी, और उसकी घर में खाने की भी प्रोब्लम थे, अब समझ में आया कि वो कभी-कभी लॉंच बॉक्स क्यों नहीं लाया करती थी, और वो इतनी स्वाभी मानी थी कि हमसे भी खाना नहीं लेती थी, पढ़ने के बदले, बारी-बारी अगर एक दूसरी के घर चले जाए तो कैसा रहेगा? नहीं यार, घर नहीं, अरे अचली सनलाइट इस गुट पोर हेल्थ ना, और सनलाइट में तो कॉंसेंट्रिशन भी अच्छा रहता है, तो हम यहीं पढ़ेंगे, सर, वी औल लव रह है कि इतना कोई क्रूइल कैसे हो सकता है, सर, प्लीज फाइंडर कल्प्रिट, वर्ना उसकी आत्मा को शांती नहीं मिलेगी, हाँ, बोल, सर, दिसा के बाप के बाप के बारे में सब कुछ बता कर लिया है, मैंने, एक नंबर का दारूबाजर जुहारी आदमी है, उसके परा अच्छा, आपके पिता के अलावा, आपकी फैमिली में, आपकी रिस्तिदारी में, और कौन-कौन मर्द है, मेरा पती, आपका पती, लेकिन आपकी बहन दिशार का मर्डर हो गया, और ऐसे वक्त में भी वह आपके साथ नहीं है, सब, दरसल दो साल पहले ही मैंने उसे सावो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं करता था, हर रोज जगरता और मुझे कोसता रहता था, मेरा दिमाग खरब था कि मैंने तुस्ते सादी कि, ना शाकल ना सूरत, ना अकल ना सलिका, तुसे तो तेरी बहन है, तुम दोनों को देखके कौन कै सकता है कि तुम दोनों बहन और पर उस समय बात पता चला कि उसका चकर किसी और औरत के साथ चल रहा है, इसलिए मैं उसे छोड़कर अम्मा के पास चली आई, सब पते चल गया मुझे, हाँ, विजय का फोन आया था, इसका थोड़ा से जहरा हो अभी जैसे और तुम इसको उठा कि इधर ले आई, अरे बहुत हो गया, आप चीची कहीं पर भी नहीं जाएगी, दिश्या तो हमारे तलाग ही करवाना चाहती थी, नाम के आपके पती के, विजय नायर, तो आपका और विजय का तलाग हो गया, नहीं, इसलिक उस समय से विजय मुझ से और अम्मा से माफी माफी मांगने आ रहा थ लेकिन दिश्या बिल्कुल नहीं चाहती थी, कि मैं उसके पास वापस जाओ, सर, सर, जहां में वो नो नंबर की चपल मिली थी, वहां से करीब चारसो मीटर आगे, ये चाको मिलाए, हो सकता है, यही मर्डर वैपन हो, हो सकता है, इस पर किलर के फिंगर्पिंट्स हो, इसे फुरंशी जांच के लिए भीजो, ओके सर, गौड़ा, तुमने बताया था कि दिश्या के हत्या के वक्त, उसके परोसियों ने उसके चिलाने की आवाजे सुनी थी, लेकिन कोई मदद के लिए सामने नहीं आया, तो य उनके घर पे कोई आता जाता नहीं देखा, तुमने देखा नहीं, अपने जातवाले किसी आदमी को बचाने की कोशिश कर रहे हो, साब, हमारा जातवाला उन आउरतों के आसपास भी नहीं बटकता, वो आदमी उनका ग्राह की होगा, सरुना ना तो यह आरोब तक लगा द चुपा, छोड़ इसे, माफ कर दे मुझे, गल्ती हो गई जो दो बात कहती तुझे, अब आ अंदर से नहीं काऊंगे, अब यह तमाशा बनकर अरंदर चल, चलो चे, चलो अंदर चलो सरम ने पता किया, जिस अप दिशा का मडर हुआ, उससरे तुसकी मार वहन गरपे नहीं थे, उससे जिसतरा सी दिशा का मडर हुआ है उससे लगता नहीं कि इसमें माय वहन वहन का हाथ होगा अम्मा, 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 त्रावा, अम्मा, नास, देखिए नामोगोगे आउगे, आउगे, आउगे. दिशा की फ्रेंट्स में दिशा के करेक्टर के बारे में सब अच्छा ही बोला है। अच्छे के बारे में अच्छे से बता करें। Okay sir. पीछे इने छोड़ रहा है। जो चाचा, देखो पत्ता. गोफेश्वर उर्फ कपू, तुम हो. हाँ, क्या बात है? लेशो लेशो. बात क्या है साब? तुम्हारी छोटी बेटी दिशा का मअड़र अगया? तुम तो जानते ही होगी अरे लेगिं साब बात तो सुना मेरा उंचे क्या लेनाने देना क्या लेना देना मेरा उंचे ? साब मुझे उन लोगो छोड़े 25 सा लोगे और आप उस पुरानी बात को लेके मुझे शक्क करें हमारे शक्की छोड़ अपने शक्की बता तुझे डौड़ दाना कि दिशा तरी बेटी नहीं है इसलिए तुने अपने परिवार को छोड़ा हां क्योंकि मेरी बीवी का चरीतर सश करणके मनता हूं मैंने जिशा कभी अपनी बीटी नहीं माना अगर मुझे किसी को मारना ओता तो मैं 25 साल पले अपने बीवी को मारता लेकिन 25 साल बादर बेटी का हुआ हुआ है टो नहीं चपना नहीं जो आप नाक्या चाल अश्ब सब समय में आ जाए रहे है नोर नॉनम और आप मडल का अरोफ नहार है रागम, इसके फिंगरप्रिंट्स ले कैसी जाने दो और दिशा की हत्या वाली शाम की इसकी एक्टिविटीज चेक पर दो दिशा की माँ के कॉल रिकॉर्स में से दिशा के किसी बॉइफ्रेंड का नमर मिला अब तक कुछ पता नहीं चल पाया है कि दिशा का कोई बॉइफ्रेंड ठाया नहीं दिशा की माँ के कॉल रिकॉर्स और अच्छे जिकर ना था पती चरितरहीन बोलके छोड़के चला गया था और परोसी भी प्रोसिटूट बोलता है और इसी दौरान दिशा की पोस्टमॉटम रिपोर्ट आई इस रिपोर्ट में कुछ ऐसे पाक्ट सामने आए जो बेहद ही चौकाने वाले थे तो पोस्टमॉटम रिपोर्ट से अब तो ये साफ हुआ है कि दिशा के साथ रेप भी हुआ था पर रेप करने के बाद उसके प्रावेट पास पे चापू से मल्टिपल वार किये गया है लेकिन आगम हैरान करने वाली बात ये है कि दिशा के ब्लड में से अलकॉल के ट्रेसेज मिले है अगर उसने हपता से पहले शराब पी ती तो क्या उस किलर के साथ पी थी और फिर उन दोनों के बीच में ऐसा क्या हुआ जो वार्दात में तब्रील हो गया सर माना के दिशा के खुण में आलकॉल के ट्रेसेज में लेकिन पोस्टमर्डम रिपोर्ट से ये भी पता चला है कि उसके मर्डर के आथ धंटे पहले से उसमें कुछ भी नहीं खाया तो हो सकते शराब भी उसे जबरदस्ती पिलाई गए इसके अलाब से दिशा उसकी माह और इसकी बेहन के के खिलाफ कोई वेसा सबूत नहीं मिला तो ये प्रूव करें कि उसके लाइफ में लड़का भी नहीं तो दिशा के लाइफ में लड़का भी नहीं लेकिन रागम फ्रेंसिक रिपोर्ट से ये बात तो साफ हो गई है कि नौ नंबर की चफ़ल और उस चा अधिशा के लागू और घर पर में लें फिंगर प्रेंट्स एक ही आदमी के तरह इसका मपलगे सारा कांट एक ही आदमी का किया हुआ है यार ये बिखारी यहां पर काफी दिखाई नहीं थिया है यार, दिशा का रेप मड़र जस्ते हुआ ना, जस्ते ही गायव है कहीं इसनीद्स कुछ निग्या? चल्ब, देखते हैं, चोलो. यारे, इख, किदर तरह? हाँ? पूल, तान थावेतू. रेप करता है, उमाधर करता है. पूल, पूल, चोलो. पीज़े, डोक्र, पीज़े, जो. पीज़े, पीज़े. तरसांस चल्दी है. इसी जल्दी साफपटमें किदा. ओकि सर्व. सर, शाहिद इसी ने दिशा के रेप और मुर्डर किया है। अगर इसने कुछ गलत किया है, तो इसे सथा कानून देगा। तुम को और होते हो किछ को सथा देने वादे हैं। इस वो काफी चोटे आई हैं। और काफी खोन भी बैचुका, जिसकी विएस इसकी हालत, बहुत ही क्रिटिकल है। क्या लगता है गोड़ा। उस आदमी का दिशा के रेप और मुर्डर से कनेक्शन हो सकता है। सर मैने दिशा की फैमिली से पता किया। उननन बताया कि दिशा उस बिखारी को अक्सर खाने का समान दिया करते दिए। लेकिन उननन उस पे किसी वी तरह का शक्त नहीं चताया। बहुत सर एक बात होता है। कि जब से दिशा का मदर हुआ तब से वो बिखारी गाइब था। जैसे उसकी हालत पूरी स्टेबल होती है। उसका भी डियन डेस करवा। ओके सर। सर मुझे यह नहीं पता प्रुपा अपने पती की साथ क्यों नहीं रेती थी। लेकिन उसका पती हमेशा आया जाया करता। पर लगाँवा. थार्ष दिन पहले तो वो रुपा को अपने साथ जवरस्त लेजाने की कोशिछ भी करना त। टहुत्ताब पेचसे निचा नहीं चार आप, कहिन नहीं जाएगी यह यह. अगर तूसे बीवी मानता ना तो किसे और और अरत के दा रिष्टा नहीं रखता दू तेरी चेचे भी ना कुछ कम नहीं है इसकी सच्टा है तूझे पते चलिले तो अगर आप खुद है और आरोब मेरी चेचे पे लगा रहा है ना चलिल निकाल आसे निकाल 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 नमर लगागे ना पुलिस तो बुलाओंगी भाग कुछ भी नहीं कियो 16 जून की शाम तो ने दिशा का मड़ रखिया था नहीं सब वस्वत में डूटी पर था साफ मैं मानता हूँ कि उनके साथ मेरी मेरी नहीं बनती है धिन साभ मैंने कुछ भी नहीं लूटी है जाजिए अपनी बखनलें कःड़ी कर दिया अपसा तो आया होगा, इसलिए तुने उसे सिर्फ मारा नहीं, बल्कि उसके साथ अपनी हावस भूरी थी नई सर्ब मैंने कुछ भी नहीं किया है, मुझे जाने तो सर्ब दिशा का रेख हुआ है, ऐसे नहीं जाने नहीं है इसका DNA टेस करवाओ, दिशा की बॉड़ी पर जो DNA मिला भाओ, तो दुरूरी सिगा होगा हलो क्या? सर्ब जिस आदमी को लोगों ने दिशा के गर के पास पीटा था, उसकी होस्पिटल में डेथ हो गई है सर्ब दिशा से रेलिटेड एक और बात पता चलिए दिशा ने करिब दो महीने पहले एक राजू नाम के आदमी पर अटेम्ट टू मर्डर का केस फाइल किया लेकिन बाद में उक केस वापस ले लिए केस के डीटेल्स में लिखाए कि सराजू ने दिशा की माँ को अपनी बाइक से रॉन के मार देनी की कोशिश की ती इस राजू को पुच्टाच के लिए बुला लिया सर मुझे यहां क्यों बुलाए गए राजू हमें पता चला है कि दिशा ने तुम्हारे खिलाब अटेम्ट टू मुडर का चार्ज दगाने की कोशिश की थी हाँ सर लेकिन उसने मेरे खिलाफ जूटा केस डाला था वो बहुत चालाक लड़की थी सर उस चालाक लड़की का मडर हो चुका है हाँ सर मुझे पता चला है लेकिन सर मुझे क्यों बुलाय गये हैं आपे आप मुझे पे शक्कर रहे हैं तुझ पर जोटा के इस जाल के परिशान तो किया ही था उसकता हुसे मारने का कोई और मकसब भी हो तेरे पास तरे इसा कुछ नहीं है बल्कि वो मुझे बदनाम करना चाहते थी मैं तो अपनी बाइक पे शांति हिजा रहा था इसकी मा जानबुद के भीज में आ गई अचा खुट चकर मारकें को गिरा दिया और हमें आखे तिखा रहा है मैं तुम लोगों के परचाही से भी दूर भागता हूँ और यह तुम्हारे चकर इस बाइक को दूलाना पड़ेगा क्या बोड़ रहा है तू शर उसने ऐसा बवाल मचाया कि मुझे थाने के चक्तर पे करकाटने पड़े हाथ जोड़ की गिरगड़ा आया तब जाकि मानी तब जाकि उसने केस वापस लिया था मतलब जिन लोगों से तू बात करना भी अपनी शांग के खिलाफ समस्ता था उनके सामने गिरगड़ाना पड़ा है हां सर और मुझे बुस्ता भी बहुत आया तिं को चुनावी हथियार बना के अलग-अलग कर्थिक्रियाएं दे रही थी और इस सब के बीच दिशा की मा बयान देने की स्थिती में आई और उसका बयान इस केस को एक नई दिशा देने वारा था कि अग्याएं पुझे पर देखिए लेकि वो तो अब लौट के नहीं आ सकती है लेकिन जिस किसी नोसे मारा है उसका पता लगाना हमारा काम आप ज़रा अच्छे से याद करके बताई कि पिछले कुछ दिनों में आपने ऐसा कुछ देखा या नोटिस किया जिसका कनेक्श दिशा की मौत से हो सकता है हाँ साब एक रात पहले किसी ने हम पर हमला किया था हमला कैसा हमला रात को हमारी चछत पर किसी ने पंथर भेके थे मैं बहार आकर देखी तो वहां कोई नहीं दिखा पर अगली सुबहा मैंने देखा अमा तेरे लिए नाने का पानी रख दिया है जटना होगे मुझे लगा कि वह बीडियों और माचिस मेरे पडोसी का है जिन्नोंने हमारे छपर पर पत्थर भेका था पता लगाने की सोची रही थी तब तर तो वह बीडियों और माचिस इस वक कहा है मेरे घर ने सर यह देखो सरी काफी लो क्वालेटी की वीडियी है इस तरह की वीडियों देबर क्लास के लोग ही पीते हैं नौ नंबर की चपल के बाद पुलिस के सामने उस ब्राइंड की बीडियाई जो शायद दिशा का हत्यारा पीने वाला हो सकता था यह सानुमान के आधार पर पुलिस इलाके के उन वर्गों के लोगों की चार्ज करने लगी जो गुनागार हो सकते थे और तभी एक नई सूचना सामने आएंगा पता चला है कि कुछ दिनों पहले दिशा की मज़र का कुछ मजदूरों के साथ जगड़ा हुआ पैसाली के भाग जाओंगी क्या घर बना रही हूं तो रहने के लिए अभी काम मत रोको पीछे वाली पूरी चट बागी है और यह तो तुम बहुत दिनों से कह रही हो एक सब पर पर इसा छोड़ चुकता अगर आप बद्ले में यह तरी हमत कैसे हो यह सब बोले कि हां औरे ऐसे दुपारा बोला तो जान से बातु की चट बहें कि आए रही परमाना तो इसे घर उन मजदूरों में से सिफ एक मजदूर के वो डिया ना सेम्पल्स मिल पाया है. वो सकता हुए उन मजदूरों में से कोई एक हो? उठागे लाओ सबको. जी, सर्व. सब, क्या गुलती हो गई यह उसे? सब पता चल्दा है. यह बताओ, तुम में से महताब बीडी कौन-कौन भीता है? मैं भीता हूँ, सब. गोड़ा, जो आदमी चुप है शुरुआत उसी से करें? तुम में से नौनमबर की चपल कौन-कौन भेंता है? सब, आप हमसे जानना क्या चाहते हैं? तु सोच, क्या जानना चाहते हैं? 16 जून की शाम को दिशा के खर कौन गया था? किसने मारा दिशा को? हमने नहीं मारा साथ. जाद दाजा करवाऊ इंकी. देखो कौन सबसे पहले मूँ खोलता है. अरज़ भाई! अरज़ भाई! रूपा कर तु चाहा कर भी घर नहीं बसा पाए. पर तु तो शादी कर ले? अमार, शादी से भी जादा जरूरी है कि मैं एललवी पूरी करके कहीं जॉब दूनाओ. इसके बाद को तु तु नहीं शादी का? शादी के बाद भूल तो नहीं जाएगी हम लोगों को. हरी क्या हुआ? ऐसा भी क्या कह दिया मैंने? ये लोग. लोग? क्या है अमार, ये है मेरी वेल. मतलब की बसी है. और इसमें लिखा हुआ है कि मेरे मरने से पहले और मेरे मरने के बाद. मेरा जो कुछ भी है वो सिर्फ आपका और चेची का. दोबारा ये मरने की बाद मत करना कभी है. अम सब्सक्राद को तोडा. लेकिन कोई भी कुछ नहीं बोल जया. इन सब का DNA देस्ट करवा. और इंके इलावा उस एरिया में जित्नी भी मज़दूर काम करते हैं. और दिश्या का कोई भी आडोस्ती परोस्य जिसमार जरा साभी शर्थ है, सब का DNA टेस्ट करवाई किसी को भी benefit of doubt देना ठीक नहीं है क्योंकि ये case बहुत sensitive होता जा रहा है एक तरफ जहां दिशा को इंसाफ दिलाने के लिए मोर्चा बंदी शुरू हो गई थी वहीं दूसरी तरफ पुलिस अपने शक की पुष्टी करने के लिए इलाके के दरजनों लोगों का DNA टेस्ट करवा रखी थी सर्थ दिशा के घर के पास एक construction site है जहाँ पे कई सारे migrant workers काम करते है पता चला है कि दिशा के murder के बाद वहाँ से तीन workers गया आप है समीर, जुगल और अकील सर्थ जुगल और अकील वेस्ट बेंगाल के रहेने वाले और समीर असाम का इन तीनों के address नहीं मिल पाया लेकिन इनके साथ जो वरकर्स काम करते थे उनसी इनके phone numbers मिलें समीर और अकील का phone switched off लेकिन इस जुगल का phone अब भी switched on इसके साथ काम करने वाले एक वरकर से हमने इसे phone कर वाया लेकिन इसने phone उठाया नहीं इन तीनों के call records निखा लेकिन इन तीनों को यहां आसपास कभी देखा है आपने नहीं कौन है यह लो हमें शक है दिशा के रेक पर मर्डर में इन तीनों का हाथ हो सकती है सरी समीर का phone दिशा की मर्डर वाली रात सही आसाम की तरफ मुग करने लगा और वहां पहुचते ही switch off हो गया समीर और अकील के phone दिशा के मर्डर के अगली दिन सुबह से वेस्क बेंगल की बिर्बर मेरिया के तरफ मुग करने लगे वहां पोस्नाय के बाद अकील का phone दो दिन बाद switch off हो लेकिन जुगल का phone अब भी बिर्बर मेरिया में एक्ट हो है यानि कि इन तीनों के गायब होने की बजा देशा के मर्डर से जुड़ी हो सकती है मैंने कुछ ही यह किया सर मैं तो यहां पर अपने कजिन के शादी में आया हूँ और मैं दो दिन बाद में वापस जाने वाला था सर बलकि मैंने तो वापसी की टिकेट पहले से बुक करवा रखिया सर अकिल और समीर करा है कि अब मुझे पता चला कि उसरा समीर को मुझे जाने की इतनी जल्दी क्यों थे एक यार मुझे ना 2,000 रुपे गे जरुवत अधि मुझे जलसे जल आसाम जान लो सर मैंने उसे 2,000 रुपे दे दिया उसी रात वो सर असाम के लिए नितली है सर तब मुझे एसास नहीं हुगा लेकिन अब लग रहा है सर वो शायद आप लोगों से लगा था इसले शार मुझे करने के बाद वो यहां पागा है के समीर अभी कहा मेलेगा शायद अपने समीर, समीर का है समीर नहीं मेला राह प्राइम सब्सक्षर करें समीर का गाइब होना प्राइम सस्पेक्ट बना रहा था उसकी दलाश जारी थी तभी उस कार्तिक नाम के व्यक्ति की post-mortem report और DNA report आई जिस पे दया करके दिशा अकसर उसको खाना दिया करती थी तभी उस कार्तिक नाम के आदमी को लोगो ने दिशा का rapist और murder होने के शक में मार दिया था उसके fingerprint दिशा के घर और चाकू पे मिले fingerprint से match नहीं करते सर पोस्टमार्टम रिपोर्ट के मुताबे कार्टिक की मौत इंटर्नल और एक्सटर्नल इंजरिस की वज़े से हुई थी और मौत के 36 गंटे पहले तक से उसमें कुछ खाया वे नहीं था अजय कि अजय कि मतलब वन नोगों ने बिना सोचे संजय ऐसे आग्मी को मारा जो पिचारा भीक मांगे अपना पेट पाल आथा ऐसे लोगों की वज़े से दिशा और उसके परिवार को इतना कुछ जिलना पड़ा ऐसे लोगों के इग्नॉरेंज की वज़े से दिशा के साथ रेप और उसकी हत्या करने वाले को दिशा के साथ इतनी जाथी करने का हौसना मिला अगर यह लोग पहली दिशा की चल्दाने से कट्टा हो जाते हैं, तो दिशा के साथ इतनों बुरा कभी नहीं होता. स्मीर ने अपनी वाइव को कंद्टेट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्टे, ते अभी वो कांची वेलम के एक हाड़वेर गोड़ाँ उन के पास. तो अक्केल को अपने साथ दे के कांची वेलम जाओ. हो सकता उसके जरीए हम समीर को अरेस्ट कर सकते हैं. जी सरु. समी, हरे अकेन! केसा रहा है? केसा रहा है? केसा रहा है? मैं पेड़े रहे लिए! पता, पता, ये पता दो! मुझे पता, चलाकी, उस गहर में तीन ओर्पते रहे थिया. मेरी नजर्द, उस गहर के दोनों जवाल लड़िके उपर. मैं बस मोकी की तलाश में था. कुछ बता चला की, हासवास के लोग ये उनसे बात नहीं करते. यही जान्द, एक लिए उस राक में हुआ गया था. और मैंने उनकी छतबर पत्थर भी पेके था. उसके इतने चिलाने के बाद भी, उसकी मदद के लिए कोई नहीं आया. मुझे लगा है कि मैं उस लड़की के साथ कुछ भी करूँगा. तो आसवास के लोग उसकी मदद के लिए नहीं आई. मैंने सोच लिया था, कि जिस दिर उस घर में कोई लड़की आखे लिए होगी, तो मैं वहाँ चाम मज़रू. कौने दू? कौने निकल आजे? भागी आजे, निकल. कौने? भागी आजे. दूख! आप! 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 झाल, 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 झाल. झाल, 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 ABS जाँ, झाल जी, थिशा कीart मैं रमेशरी आते हैं, झी. जी आपके और दिशा की बहन रूपा के लिए इसमें लोगों ने हमारी मदद करने के लिए पैसे जमाग किये थी इसी कछा थी अमा यह मेरी विल मतलब की बसी है और इसमें लिखा हुआ है कि मेरे मरने से पहले और मेरे मरने के बार मेरा जो कुछ भी है वो सिर्फ आपको और चीचिता हुआ दिशा एक ऐसा संघर्ष कर रही थी जो काबिले तारीव था दिशा की हत्या उसके परिवार के लिए जितनी दुखत है उतनी ही इस समाज के लिए भी दुखत है क्योंकि दिशा जैसे प्रतेवावान लोगों की हमारे समाज को ज़रूरत है एक नफसोस हम अकसर ऐसे लोग and enjoy watching the videos